साथियों कॉंग्रेस और इंडी एलाइंस की सोच हमेशा से विकास विरोधी और किसान विरोधी रही है इसलिए देश में दसकों तक किसानों की हारत लगातार इतनी खराब रही है उनके दौर में जैसे काम होता था उसके लिए मराठी में कहावत है और उस कहावत में कहते हैं बारशाला गेला आणि बारा व्याला आला परिवार के नाम पर पत्थर तो लग जाता था लेकिन कई पीडियां गुजर जाती थी फिर भी काम नहीं पुरा होता था विदर्व को कॉंग्रेस सरकारों के इस रवय का बहुत नुक्सान उठाना पड़ा लेकिन आज हमारी सरकार विदर्व को उतनी ही जादा प्रात्रिक्ता देकर काम कर रही है यहां एकना चिंदे जी, देवेंद्र फणनविज जी और अजीत पवार जी पूरी शक्ती से आप सभी की सेवा में जुटे हुए है आप देखिए, NDA सरकार बाड़साब ठाकरे समरुत्ति महामार का निर्मान करवा रही है आज नाकपुर से गोवा के बीच एक लाग करोड रुपी की लागत का ग्रीन हाइवे बन रहा है वर्दा, सेवा ग्राम, पुलगाओं और हिंगन गाड जते खेत्रों में बहतर रेल सेवा उपलब्द हुई है वर्दा, यवतमार, नांडेड के बीच, रेल्वे लाइन और वर्दा से बल्लार शहा के बीच रेल ट्रेक जेसे प्रोजेक इस खेत्र की कनेक्टिवीडी बढ़ा रहे है दामन गाव रेल्वे स्टेशन का पुनर विकास किया जा रहा है हमारी सरकार ने आर्वी विदानसवा खेत्र में सिंकिंगल लाइन को ब्रॉडगेज रेलिवे लाइन में बदनने के लिए अलग से फंड दिया है वर्दा के सिंदी में ड्राइपोड का काम भी पूरा हो चुका है और देश में टेक्स्टाइल इंडस्ट्री को बढ़ावा देने के लिए जो टेक्स्टाइल पार्क बन रहे हैं उनमें एक अमरावती में बन रहा है यानि विदर्ब आप पिछडे पन के उस दुस्ट चक्र से बाहर निकलेगा जिसमें कॉंग्रेस पार्टी ने विदर्ब को फसा कर रखा था इंफ्रास्ट्रक्चर और अउद्यों की पिछडे पन के कारण ही विदर्ब के किसानों को इतने दसकों तक आर्थिक तबाई से जूजना पड़ा है यह हाइवेज, एक्स्प्रेस वेज और रेल वेज हमारे इन किसानों की सम्रुद्धी के महा मार्ग बनेंगे साथियों परदा और अमरावती में सींचाई की समस्या यहाँ किसानों के लिए कितने बड़े संकड का कारण रही है यह हम सब को पता है लेकिन पिछली सरकारों ने इस और कभी मानदारी से काम नहीं किया 2014 में देश में ऐसी 99 बड़ी सिंचाई परियोजनाई थी जो दसकों से अठकी हुई थी इसमें सबसे ज़्यादा संक्या महाराष्ट की सिंचाई परियोजनाओं की थी यह NDA सरकार है जो इने तेजी से पूरा करा रही है अब लोवर बर्दा इरिगेशन प्रोजेक्ट और अमरावती का लोवर पेड़ी इरिगेशन प्रोजेक्ट किसानों के लिए बर्दान बनने जा रहा है इसके अलावा भी इस पूरे खेत्र में स्वीचाई के लिए कई छोटे प्रोजेक्ट भी लाए जा रहे हैं साथियों हम समस्याओं के समादान के साथ ही संभावनाओं के सुजन के लिए भी काम कर रहे हैं हमने अमरावती के संत्रे और वर्दा की हल्दी को बन डिस्टिक बन प्रोड़क के तहर अलग से पहचान दी है ताकि यहां के किसानों को इसका लाब हो किसानों के आर्थिक सहायता के लिए किसान सम्माद निदी का पैसा भी सीधे किसानों के खातों में बेजा जा रहा है अक्केले वर्दा में ही किसानों के खातों में भारत सरकार की तरफ से 300 करोड से जादा रुप्य भेजे गए और महाराष्ट में देवेंद्र जी और सिंदे जी की सरकार के द्वारा भेजे गए वो अलग